नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभात कुमार और स्वागत करता हूं एक नए फ्रेश वीडियो में। दोस्तों मंडे को कॉल ऑप्शन जैकपॉट बनने वाला है। मैं आपको बता दूं दोस्तों, फ्राइडे के सेशन में मैंने आपको हमारे टेलीग्राम और पीटीएस ऐप पे 41,400 का और 41,500 का पुट ऑप्शन दिया था दोस्तों, जिसने जैकपॉट रिटर्न दिया। दोस्तों इसी के साथ Nifty और Bank Nifty का बेस्ट प्रिडिक्शन मैंने बिल्कुल डीप डाउन एनालिसिस करके बताया है मंडे के लिए कि Nifty Bank Nifty क्या करेंगे। इसी के साथ मैंने कुछ स्टॉक्स बताए हैं जो कि वेल परफॉर्म करने वाले हैं मंडे के सेशन में। तो वीडियो की बहुत इंटरेस्टिंग और गाइस प्रीवियस वीडियो पे आप लोगों ने बहुत सपोर्ट दिखाया, उसके लिए हाथ जोड़ के तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। प्रीवियस वीडियो ने हमारी सफलता हासिल की। हमने दोस्तों Bank Nifty 41,220 के नीचे सेल बोला था, एग्जैक्टली वैसा हुआ। दोस्तों इतना सब कंटेंट हम प्रोवाइड करते हैं आप लोगों के लिए, वैल्यूएबल कंटेंट, उसके लिए लाइक और कमेंट रुकने नहीं चाहिए। आज का लाइक एम रखते हैं 7000 प्लस और कमेंट रखते हैं 500 plus. I am definitely sure about it. हमारी जो पीटीएस फैमिली है, जी हाँ मैं आपसे बात कर रहा हूं, पीटीएस फैमिली, आप लोग कंप्लीट कर देंगे। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। गाइज uh, मैं कुछ आपको फैक्टर बताता हूं जो हमको ये बता रहे हैं कि भाई अब आने वाले समय में हमको तेजी देखने को मिलेगी मार्केट में, यानी मार्केट का जो ओवरऑल ट्रेंड है, जो ओटी है, वो अप है। पहला फैक्टर ये है, एफ I I D I I लगातार अब अच्छे खासे बाइंग फिगर हमको दे रहे हैं। 27 अक्टूबर को 2818 करोड़ का बाइंग फिगर दिया था, खरीदारी की थी 28 अक्टूबर को दोस्तों 1568 करोड़ का। प्लस लिटरली यूएस के मार्केट में हमको भयंकर तेजी देखने को मिली है कल, ठीक है, लास्ट प्रीवियस सेशन में आप देख सकते हैं आठ सौ, सवा आठ सौ पॉइंट डाउ जोन्स और नैस्डैक 300 पॉइंट, ठीक है। यानी मंडे को जो ओपनिंग होगी एक अच्छे खासे नोट पे होगी। हमको दोस्तों बाय करके चलना है। अब आइए हम चलते हैं Bank Nifty पे। अब देखिए, अगर मैं आपको वन डे का चार्ट दिखाऊं Bank Nifty का, तो you will find a very interesting thing. क्या कर रहा है Bank Nifty, देखो ये वाला पैटर्न जो कप विद हैंडल पैटर्न था उसका ब्रेकआउट देने के बाद Bank Nifty क्या कर रहा है, ऊपर चलता है, रिट्रेसमेंट करता है, ऊपर चलता है, रिट्रेसमेंट करता है। मैंने आपको कल परसों वाली वीडियो में एक चीज बताया था कि रिट्रेसमेंट करता, अब यहां से ऐसे ऊपर जाएगा। अब वही हमारा मार्केट करने वाला है मंडे के सेशन में, ठीक है, क्योंकि ये 4 दिन का एक कंसोलिडेशन पैटर्न फॉर्म कर चुका है। और अगर मैं आपको 15 मिनट के चार्ट पे दिखाऊं ना, 15 मिनट के देखो चार्ट पे एक हमको इंटरेस्टिंग सा पैटर्न दिख रहा है, एक सपोर्ट लाइन दिख रही है, देख पा रहे हैं, ये सपोर्ट लाइन सपोर्ट लेता है ऊपर जाता है, सपोर्ट लेता है ऊपर जाता है, अभी बिल्कुल सपोर्ट के आसपास है, समझिएगा थोड़ा ध्यान से। और एक बॉक्स पैटर्न था, ध्यान होगा, ये बॉक्स पैटर्न टूटने के बाद Bank Nifty नीचे आया था। अब हमारा इस बॉक्स पैटर्न के ऊपर सस्टेन करता है अगर Bank Nifty इकतालीस, एक, एक सौ इकतालीस दो सौ, तो मान लीजिए हमारा Bank Nifty 41,300 के आसपास गैप अप ओपन होने वाला है, क्योंकि देखो नो डाउट फ्लैट तो ओपन नहीं होने वाला, ये लिख लीजिए, ये गारंटी दे रहा हूं मैं, ठीक है। तो इकतालीस तीन सौ के आसपास अगर गैप अप ओपन होगा तो क्या करना है, हमको 10 मिनट का टाइम फ्रेम लगा लेना है। अब 10 मिनट का टाइम फ्रेम लगाने के बाद मार्केट ऊपर हुआ, ठीक है, खुल गया, उसके अंदर एक रेंज बनते हुए दिखेगा, रेंज बनते हुए दिखेगा। 10 मिनट का हाई, हाई मार्क कर लीजिएगा, लो मार्क कर लीजिएगा, ठीक है। अब जैसे ही दस, 10 मिनट का हाई टूटेगा तो हमको बाय करना है Bank Nifty में और, ठीक है, ध्यान रखना, हमको और बाय करना है मजे से, फिर हमारा Bank Nifty और ऊपर जाएगा। अंडरस्टूड ना, ये चीजें हैं दोस्तों। एक चीज मैं आपको बता दूं, देखो अगर बहुत ज्यादा ह्यूज पॉइंट्स के साथ गैप अप ओपन होता है तो ऊपर जाने के प्रोबेबिलिटी थोड़ा कम रहेगा, थोड़ा लो रहेगा, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी बहुत ऊपर खुल रहा था, ध्यान सुनिएगा। और अगर कम ह्यूज गैप अप ओपन होता है कम पॉइंट के साथ, let's say तीन चार, तीन सौ पॉइंट, चार सौ पॉइंट, पांच सौ पॉइंट के आसपास, इतना नॉर्मल है। अगर 500 पॉइंट के आसपास भी गैप अप ओपन होता है तो भी हम मजे से बाय करने का सोच सकते हैं, ध्यान रखना, ठीक है ना। जैसे ही 10 मिनट का हाई टूटेगा, अब जैसे 10 मिनट का हाई टूटेगा तो एक काम करिएगा, आप 41,200 का सीई थर्ड नवंबर वाला बाय करके चल सकते हैं Bank Nifty का, ठीक है। ये आपको कैसे बाय करके चलना है मैं आपको दिखाता हूं। देखो पहली बात, आ, मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूं Bank Nifty का 21 तारीख को क्या हुआ था, जिस टाइम पे मैंने आप लोगों को कॉल ऑप्शन दिया था, ध्यान होगा फ्राइडे के दिन, ठीक है। ये देख रहे हैं आप, गैप अप ओपन हुआ, 10 मिनट का हाई, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, मैं आपको बैक टेस्ट करके दिखा रहा हूं, यूट्यूब पे ऐसा कोई ऐसा बंदा नहीं मिलेगा जो आपको ऐसा चीज करके दिखा रहा है। दस मिनट, दस मिनट का हाई टूटा, हाई लो मार्क कर लिया, जैसे ही 10 मिनट का हाई टूटा मजे से ऊपर गया। अब दिखाता हूं आपको कैसे ये कॉल ऑप्शन बाय करके चलना है इकतालीस दो सौ वाला। देखो आपको एग्जांपल दिखा रहा हूं, उस दिन Bank Nifty चालीस हजार, चालीस हजार पांच सौ के आसपास था। अब सुन कैसे बाय करके चलना है। 21 तारीख को चालीस हजार, अ, अ, छह सौ के कॉल ऑप्शन कैसे बाय हुआ होगा। देखो हाई लो मार्क कर लिया 10 मिनट का, आज जैसे ही Bank Nifty हाई तोड़ा ना, हमारा ये कॉल ऑप्शन यहां पे बाय करने का था 570 के आसपास। 570 से कहां चला गया दोस्तों, ये 670 के आसपास। समझ रहे हो? कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ आप समझ गए हो कि नहीं समझ गए हो। इस टाइप से हमको दोस्तों बाय करके चलना है इकतालीस दो सौ का। टारगेट क्या रहेगा दोस्तों, यहां पे एक चीज बोलना चाहूंगा, अगर आपको premium bank Nifty Nifty stocks के ट्रेड लेने हैं, आप लोग हमारे link angel one angel broking के थ्रू अकाउंट ओपन करके हमारे लिंक के थ्रू, ठीक है, फंड ऐड करिए, ट्रेड स्टार्ट करिए और हमारे इस नंबर पर screenshot शेयर कर दीजिए, हम आपको फिर प्रीमियम ग्रुप में ऐड कर लेंगे, ठीक है ना। ये चीजें हैं दोस्तों। टारगेट क्या रहेगा, 50 पॉइंट्स एंड 70 पॉइंट्स का। आप वहां पे ऐसे रख लीजिएगा 30 पॉइंट्स का, ठीक है। ये है कौन सा, इकतालीस दो सौ का सीई थर्ड नवंबर वाला। आ, जानते हैं अब कि इसका दूसरा पहलू क्या हो सकता है। देखो जी, दूसरा पहलू ये हो सकता है, अगर Bank Nifty का, ये मैं, ये तो आगे की बातें हैं, अगर Bank Nifty के 10 मिनट का जो, अ, रेंज बनेगा, रेंज का लोअर एंड टूट जाता है तो हमको एक सेलिंग भी देखने को मिलेगी। फिर मैं सेलिंग में भी आ जाऊंगा, ध्यान रखना। अब वो कौन सा वहां पे पुट ऑप्शन लेके चलेंगे ये मैं आपको वीडियो में बताऊंगा लास्ट में, ठीक है। एक चीज मैं बता दूं, Bank Nifty बड़ा एक हर्डल है इकतालीस हजार पांच सौ के आसपास, क्योंकि इकतालीस हजार पांच सौ के आसपास प्रीवियस ये हमारा फ्राइडे को क्या हुआ, वहां से मुड़ गया था। तो इकतालीस पांच सौ के ऊपर मान लीजिए इकतालीस पांच सौ के ऊपर अगर हमारा आधे घंटे सस्टेन कर जाता है ना, तो मैं गारंटी दे रहा हूं डेफिनेटली इकतालीस हजार सात सौ और इकतालीस हजार आठ सौ के हमको टारगेट डेफिनेटली हमको शॉर्ट कवरिंग में देखने को मिल जाएंगे, ध्यान रखना। तो ये है clear cut analysis bank Nifty का। दोस्तों एनालिसिस समझ में आ रही है तो आप लाइक जरूर करिएगा और कमेंट जरूर करिएगा। भाई देखो Nifty में क्या है, बॉक्स पैटर्न है, Nifty थोड़ा मजबूत है, ठीक है, Bank Nifty के मुकाबले। कोई नहीं, Bank Nifty भी हो जाएगा, बॉक्स पैटर्न है। अब Nifty में अगर हमको गैप अप देखने को मिलता है सत्रह हजार आठ सौ पचास के आसपास, अपना वही दस मिनट का क्या करेंगे, लगा लेंगे, रेंज बनेगा, हाई टूटेगा, बाय करके चलेंगे, ठीक है। तो सत्रह हजार आठ सौ का हम सी ले सकते हैं थर्ड नवंबर वाला। यही भाई लोग कैसे बाय करके चलेंगे, जैसे दस मिनट का हाई टूटेगा ना, जो भी अपना सीएमपी चल रहा होगा उस टाइम पे बाय कर लेना है। ऐसी सेम वही Bank Nifty वाला सिचुएशन। आपका दोस्तों Nifty में टारगेट होगा सत्रह हजार नौ सौ पचास और अट्ठारह हजार का आपका दूसरा टारगेट होगा Nifty में। ट्रेडर्स आपको पता है फ्राइडे के सेशन में हमारा एक तो देखो कॉल ऑप्शन में पैसा बना था, लेकिन मैंने कॉल ऑप्शन नहीं दिया था, मैंने पुट ऑप्शन दिया था क्योंकि फ्राइडे था, ठीक है। और दो सौ बीस, इकतालीस हजार दो सौ बीस का लेवल टूटने के बाद तो भैया क्या शानदार गिरा मार्केट। आई होप आप लोगों ने पैसा जरूर बनाया होगा। और देखिए ध्यान रखिए, ट्रेडर्स को ऐसा ही होना चाहिए, फ्लेक्सिबल दोनों साइड, ये ना कि बस बैठे पड़े हैं बायस होके। ये है हमारा Nifty का एनालिसिस। और अगर मैं आपको देखो Nifty का डेली का चार्ट शो करूं, डेली के चार्ट पे देख लो, सिंपल सा स्ट्रैटेजी वही है, कब हैंडल पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ था, उसके बाद जाता है रेंज बनाता है, ऊपर जाता है, फिर से रेंज बनाया, अब ये शूटअप करने वाला है, ध्यान रखना, ठीक है। मैं एक चीज बता दूं, निफ-, Bank Nifty में देखो वही करके चलना है, जो इकतालीस, जो दो सौ, जो इकतालीस दो सौ का कॉल ऑप्शन है ना, दस, जैसे ही Bank Nifty दस मिनट का हाई टूटेगा ना, तुरंत बाय कर लीजिएगा। मैंने आपको एग्जांपल दिखा भी दिया अभी बैक टेस्ट करके। सो, uh, गाइस एक चीज बोलना चाहूंगा, पता है मेनली नेकेड बाइंग में लोगों का लॉस क्यों होता है ऑप्शंस में, क्योंकि लोग लंबे लंबे लॉसेस को होल्ड करते हैं, प्रॉफिट में तीस पॉइंट में काट के निकल जाते हैं। यही चीज है मैं आपको सिखाता हूं हमारे एडवांस ऑप्शन ट्रेडिंग क्लास में। दोस्तों हमारा एडवांस ऑप्शन ट्रेडिंग क्लास कल से स्टार्ट होने जा रहा है, यानी तीस अक्टूबर से। अगर आपको नेकेड बाइंग सीखना है, ठीक है, और Bank Nifty के स्ट्रैटेजी सीखना है, तो आप लोग हमारे क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हो। बोर्ड लाइन नंबर दिया गया है, कॉल करके हमारी टीम से बात करके सीट को बुक करवा सकते हो। और जानते हैं पहला स्टॉक, पहला स्टॉक है एच ए एल, बाय करके चलना। लॉजिक देखो क्या है, बिल्कुल फटने वाला अभी है, ठीक है। सो बाय करके चलना twenty five thirty, twenty five thirty के ऊपर बाय करके चलना है। For the target of twenty five fifty five, twenty five seventy five का आपका दूसरा टारगेट होगा, ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी का आपका एस एल। दोस्तों आप दूसरा हमारा ऑप्शन ट्रेड लेके चल सकते हैं Bank Nifty का फोर्टी वन थाउजेंड फोर हंड्रेड का कॉल ऑप्शन। ये आपका दोस्तों थर्ड नवंबर वाला एक्सपायरी होगा और ये भी आपको सेम वैसे ही बाय करके चलना है, जैसे जैसे ही दस मिनट का आप दस मिनट का Bank Nifty का एक रेंज बनेगा, जैसे ही Bank Nifty का दस मिनट का हाई टूटेगा, ये कॉल ऑप्शन जो भी उसका सीएमपी चल रहा होगा दोस्तों उस टाइम पे हमको बाय कर लेना है, ठीक है। अगर हम इसके टारगेट की बात करें सेवेंटी पॉइंट्स और नाइंटी पॉइंट्स का आपका उसका दूसरा, अ, दो टारगेट होंगे, ध्यान रखना। यहां पे आप स्टॉप लॉस को फोर्टी पॉइंट का सेट कर लीजिएगा। दोस्तों सेकंड में स्टॉक बताऊं उससे पहले मैं आपको प्राउडली बोलना चाहता हूं कि मैं आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट बढ़िया बढ़िया ऑप्शन ट्रेड देता हूं। हमने वो वो भी कहां पे, हमारे पीटीएस ऐप पे और हमारे TELEGRAM CHANNEL पे। दोस्तों फ्राइडे को पता हमने क्या दिया था, इकतालीस चार सौ का पुट ऑप्शन शानदार चला हमारे टेलीग्राम पे। और वो तो छोड़िए, पीटीएस एप्लीकेशन पे हमने इकतालीस पांच सौ का पुट ऑप्शन दिया जिसने डेढ़ सौ पॉइंट दिया। देख रहे हो ना, मैं बोलता हूं हमसे बढ़िया ऑप्शन ट्रेड Bank Nifty का कोई नहीं दे सकता, ठीक है। इंडिया ग्लाइकोल, बीएसई सारे शानदार है, एक एफएल में एसएल हिट हुआ, दैट्स इट, बाकी शानदार प्रॉफिट हुआ, ठीक है। बोलना चाहूंगा अभी के अभी जाओ ज्वाइन कर लो हमारा TELEGRAM CHANNEL, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और पीटीएस एप्लीकेशन भी Download कर लो, आईओएस और एंड्रॉइड दोनों के लिए है, ठीक है। Free of cost Bank Nifty Nifty trades के लिए मंडे को मैं जबरदस्त ऑप्शन ट्रेड देने वाला हूं। गाइस मैं एक चीज बता दूं, किस किस को ध्यान है थोड़ा बताइए। मैंने Bank Nifty सेलिंग के लिए कब बताया था, इकतालीस हजार दो सौ बीस के नीचे। जैसे ही इकतालीस इकतालीस दो सौ बीस का लेवल टूटा था ना, मैंने तभी पुट ऑप्शन दे दिया था। मेरे को कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए क्या सभी लोगों ने पैसा कमाया ये लेवल टूटने के बाद कि नहीं, ठीक है भाई। बहुत जबरदस्त था, देखो ये शॉर्ट टर्म सपोर्ट लाइन था, देख रहे हो ना, ये टूटने के बाद हमने पुट ऑप्शन दिया था। देखो ट्रेडर्स जैसा एनालिसिस मैं करता हूं यूट्यूब पे, मैं वही को उसी को फॉलो करके मैं ट्रेड देता हूं, दैट्स इट, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक है हमारा गोदरेज प्रॉपर्टी, बाय करके चलना है। लॉजिक क्या है, कप विद हैंडल पैटर्न है, ठीक है। तो हमको बाय करके चलना है। पांच मिनट के चार्ट पे आ जाइए, हाई टूटेगा, हाई सस्टेन करने दीजिएगा ट्वेल्व फिफ्टी के ऊपर, ट्वेल्व फिफ्टी के ऊपर बाय, ट्वेल्व हंड्रेड सिक्सटी फाइव का आपका फर्स्ट टारगेट, ट्वेल्व हंड्रेड सेवेंटी का आपका सेकंड टारगेट, ठीक है। ट्वेल्व हंड्रेड फोर्टी टू का आपका एसएल हो जाएगा। लास्ट स्टॉक एक्सिस बैंक है, ठीक है, बाय करके चलना है। ये कैसे बाय करके चलोगे, क्योंकि ऑफकोर्स गैप अप खुलेगा, जैसे ही दस मिनट का हाई टूटेगा बाय कर लेना। इसका एसएल टारगेट मैं आपको टेलीग्राम में अपडेट कर दूंगा। एक चीज बोलना चाहता हूं कि अगर आपको मेरी तरह एंट्री एग्जिट सीखना है स्टॉक्स में, ठीक है, स्ट्रैटेजी सीखना है कि कैसे one day before stock selection करते हैं, आप लोग हमारा स्टॉक कंप्लीट स्टॉक मार्केट वाला क्लास ज्वाइन कर सकते हो, जो कि इकतीस अक्टूबर से शुरू होने जा रहा है। और नीचे बोर्ड लाइन नंबर हमारी टीम से बात करके अपनी सीट बुक करवा सकते हैं दोस्तों, सीट्स लिमिटेड है दोस्तों। पुट ऑप्शन कौन सा लेके चलना है, Bank Nifty का इकतालीस चार सौ का पुट ऑप्शन लेके चलना है। कब, मैं आपको बता दूं, थर्ड नवंबर वाला, ठीक है। जैसे मान लो दस मिनट का रेंज बन रहा है, हाई ना टूटने के बजाय अगर दस मिनट का लो टूट जाता है तो हमको ये वाला पुट ऑप्शन खरीद के चल लेना, दैट्स इट, ठीक है। अब मेरे को आइडिया नहीं भैया ये कहां मिलेगा, लो टूटने के बाद ये उसका क्या सीएमपी चल रहा होगा, तो जो तो दोस्तों उस टाइम पे जो भी सीएमपी चल रहा होगा लो टूटने के बाद आप खरीद लीजिएगा, ठीक है। One is to two and one is to three का आपका टारगेट हो जाएगा, रिस्क टू रिवार्ड, रिस्क टू रिवॉर्ड हो जाएगा। That is it for today. Video कैसी लगी है प्लीज कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ। हमको फॉलो करिए social media handle such as Facebook और इंस्टाग्राम, बढ़िया बढ़िया स्टॉक मार्केट के एक्सक्लूसिव कंटेंट पाने के लिए, ठीक है। थैंक यू, जय हिंद, नमस्कार।